आज के दौर में बहुत से नेता congress पार्टी और samajwadi party में रहते हुए भारतीय जनता पार्टी के sleeper cell की तरह काम कर रहे हैं। acharya pramod krishnam अंदर से अपने अंदर भारतीय जनता पार्टी को समाहित किए हुए थे। रोम रोम में बसी थी BJP और आरएसएस। ये मुस्लिम मोहल्लों में खड़े होकर मुसलमानों को साथ लेकर मस्जिदों के बाहर खड़े होकर नाते पढ़ने लगे कि जितना नबी तुम्हारा उतना नबी हमारा। मुसलमान बिल्कुल उतावला हो गया, बिल्कुल खुशम खुश हो गया। मैंने तब भी मना किया था, इस आदमी को वोट मत देना, होशियार रहना इस आदमी से। कल तक जो कहा करते थे कि नहीं वो मस्जिद है, बाबरी मस्जिद है, बाबरी मस्जिद है, अब वो आदमी कह रहा है कि राम मंदिर बनकर मोदी ने बहुत दुनिया में बहुत बड़ा काम कर दिया। मसीहा आपका वही बन सकता है जो आपकी गाली खाने के बाद भी आपके लिए लड़ रहा है, उसका नाम है असद ओवैसी। आज के दौर में बहुत से नेता congress पार्टी और samajwadi party में रहते हुए भारतीय जनता पार्टी के sleeper cell की तरह काम कर रहे हैं और वक्त आने पर खुल जाते हैं और BJP का सपोर्ट शुरू कर देते हैं। उन्हीं नेताओं में से एक नाम जो खुलकर सामने आया है वो है acharya pramod krishnam का। acharya pramod krishnam अंदर से अपने अंदर भारतीय जनता पार्टी को समाहित किए हुए थे। रोम रोम में बसी थी BJP और आरएसएस, लेकिन ऊपर से जो चेहरा लगाए हुए थे वो बहुत सेकुलर चेहरा लगाए थे, जबान भी उन्होंने दोहरी चिपका रखी थी। उस चेहरे के पीछे जो acharya pramod krishnam का था उसके पीछे एक नकली acharya pramod krishnam थे। मैं लोगों से कहा करता था, कहता था कि इस आदमी से होशियार रहो, ये आदमी ठीक नहीं है, ये कभी भी BJP की और मोदी की पैरवी शुरू कर देगा और BJP को बढ़ाएगा। लेकिन लोग नहीं सुनते थे। मुसलमान, खास करके मुसलमानों में थोड़ी सी इंसान को पहचानने की सलाहियत पैदा करना पड़ेगी, अच्छे और बुरे को पहचानने की सलाहियत पैदा करना पड़ेगी। ऐसा नहीं है कि कोई भी आया उसने दो शेर पढ़े, दो गजलें, दो नगमे और नबी पाक की दो नातें पढ़ी और आप उस पर भरोसा करने लगे। ऐसा नहीं होता है कि दो नातें जिसने पढ़ दी वो आपका हमदर्द हो गया। 2019 के लोकसभा में congress ने प्रमोद कृष्णन को लोकसभा का प्रत्याशी बनाया Lucknow से। ये मुस्लिम मोहल्लों में खड़े होकर मुसलमानों को साथ लेकर मस्जिदों के बाहर खड़े होकर नाते पढ़ने लगे कि जितना नबी तुम्हारा उतना नबी हमारा। मुसलमान बिल्कुल उतावला हो गया, बिल्कुल खुशम खुश हो गया। मैंने तब भी मना किया था, इस आदमी को वोट मत देना, होशियार रहना इस आदमी से। नहीं माने। फिर इस आदमी ने बदरुद्दीन अजमल साहब के बारे में आसाम में कहा कि बदरुद्दीन अजमल साहब की दाढ़ी बकरे की दाढ़ी है, वो बकरे हैं।
मैंने बहुत सख्त मजम्मत अल्फाजों में की थी इस आदमी की, और मैंने कहा था कि अगर congress के नेताओं की ये सोच है कि मुसलमान की दाढ़ी को वो बकरा से मिला देंगे, मुसलमान को बकरे से मिला देंगे, तो ऐसे लोगों पे कार्रवाई होना चाहिए। और अगर बदरुद्दीन अजमल साहब के बारे में कहा गया तो मैंने कहा था मियाँ फिर आपकी दाढ़ी क्या है, आप काहे की दाढ़ी लगाए हुए हैं, आपको क्या कहा जाए। और आज देखिए खुलकर सामने आ गए। कहाँ गई वो इनकी सेकुलरिज्म? कल तक जो कहा करते थे कि नहीं वो मस्जिद है, बाबरी मस्जिद है, बाबरी मस्जिद है, मुसलमान बहुत खुश होता था। मुझसे एक दो लोगों ने कहा कि नहीं वो तो बाबरी मस्जिद कहते हैं कि नहीं बाबरी मस्जिद को गलत गिराया गया। मैंने उनको फ़ोन करके पूछा उन साहब को, मैंने कहा आप तो बड़े करीब आदमी थे, ख़ास आदमी थे। मैंने कहा अब वो आदमी कह रहा है कि राम मंदिर बनकर मोदी ने बहुत दुनिया में बहुत बड़ा काम कर दिया। तो वो जो साहब कल तक मुसलमान भाई मेरे दोस्त पैरवी करते थे प्रमोद कृष्णन की, वो सर झुकाए मुंह लटकाए बैठे हुए। असल में आचार्य प्रमोद कृष्णम को बढ़ावा दिया प्रियंका गांधी जी ने, जहां तक मुझे मालूम पड़ा। और मैं आज आप सबसे गुजारिश कर रहा हूं कि आपका हमदर्द आपका भाई हो सकता है। हर आदमी को आप नेता मानने ले रहे हो, मसीहा मानने ले रहे हो, नफरत आपको सिर्फ अपने लोगों से है। मेरे भाई, इंसान को पहचानिए। दो नाते पढ़कर, दो गजलें पढ़कर आपका मसीहा नहीं बनता है कोई, ना बनेगा। मसीहा आपका वही बन सकता है जो आपकी गाली खाने के बाद भी आपके लिए लड़ रहा है। उसका नाम है असद ओवैसी, जिसको आप बुरा बुरा कहते हो, BJP एजेंट कहते हो, फिर भी वो आपके लिए लड़ रहा है, लोकसभा में बोल रहा है। वो है आपका नेता। हम लोग हैं आपके साथ खड़े हुए। सोचिए। और मैं फिर कह रहा हूं, ये नकली आचार्य टाइप के लोगों से होशियार रहिए। BJP के लोग इनको कहते थे शुक्राचार्य। शुक्राचार्य जानते हैं? भारतीय जनता पार्टी के लोग कहते थे आचार्य प्रमोद कृष्णम को शुक्राचार्य। शुक्राचार्य मतलब राक्षसों का गुरु। कई बार टीवी पे मेरे साथ भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ताओं ने कहा कांग्रेसाचार्य, कांग्रेसाचार्य। और आज वो शुक्राचार्य और कांग्रेसाचार्य जो है वो बहुत इनके गले लग गया, सर पे बिठाए ले रहे हैं ये। congress को समझना होगा, सपा को समझना होगा, भारतीय जनता पार्टी के स्लीपर जो सेल है इनको निकाल के बाहर फेंकना होगा। और मुसलमानों, आपसे भी गुजारिश कर रहा हूं कि ऐसे लोगों को पहचानिए, अपने भाइयों की बात को मानिए, अपने नेता पैदा कीजिए। अगर आप अपने नेता पैदा नहीं करेंगे तो हर लम्हे, हर पल, हर दिन, हर साल इसी तरह धोखा खाते रहेंगे। और अगर आप चाहते हैं कि आप धोखा ना खाएं तो अपने लोगों को गाली बकना बंद कीजिए, उनके साथ कंधे से कंधा मिलाकर खड़े होइए, आप उनका साथ दीजिए। हम सब आपकी लड़ाई लड़ने के लिए यहाँ हमेशा 24 घंटे तैयार हैं।